नमस्कार आदाव आप देख रहे हैं इमारा विशेश बिहार का MP करेक्शन मैं हूँ रिजवान एहमसिद्धी की बिहार में चुनाव परचार के अंतिम दिन मर्द प्रदेश के मुख मंतरी शीवरा सिंग चौहान में तीन रेलियों को संभोधी कि लिया और वहां अपनी उपलब्धियां के लिए ऐसा नहीं है कि मर्द प्रदेश के मुख मंतरी ही प्रदेश से कई बड़े में का चुनाव अभियान में शामिल हूए केंद्री मंतरी नरेन सिंग तोमर हो या फिर कैलाश मिल्यावर की प्रभाद जहां हो या फिर अर्विन मेनर अगर हम मत्र प्रदेश और बिहार के कनेक्शन की बात करें तो बिहार की राजनीती में अप पूर मत्र प्रदेश है लेकिन उनकी जन भूमी बिहार है शरद यादो बरसों पहले बिहार की भूमी में अपना राजनीतिक लोहां मनवा चुके है तो इस बार बीजीपी के कई दिकश पार्टी को मजबूत करने के लिए बिहार का चपा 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 चान रहे है जी हां यही है हमारा आज का विशेश बिहार का एंपी करेक्शन इससे पहले कि हम अपने मेहमानों से चर्चा करें देखिए किस तरह से मूर्चा सभादा है मंद्य प्रदेश के दिगजने ताओं में बिहार बिहार चुनाव प्रचार थम गया है सियासी आरोप प्रत्य आरोप पहरे चरण के चुनाओं के लिए आखरी दिन चरम पर रहा इसे बीच शनिवार को चुनाव प्रचार के लिए बिहार पहुंचे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरा सिंग्चाव खान ने ताब बिहार चुनाव प्रचार में मध्य प्रदेश के नेताओं की बड़ी भूटा रही है बिजबी मध्य प्रदेश के नेताओं का चुनावी रण में लुहा माना जाता है प्रदेश में तीसरी बार बिजबी की सरकाव बनने से संगटन के फकल का अंधादा लगाया जा सकता है देश के किसी ही राज्जे में तुनौहों मध्रदेश के मंतियों को जिम्यदारी जरूर मिल्ती थी बिहार तुनौह में की बिजेटी नेटाओं को बड़ी जिम्यदारी मिली है इनमे केंदरी मंतरी नरियमरसी內让ionar major केंदरी केमर हो बिहार के connection की बात करें तो बिहार की राजनेती में अपना लोहा मनवाने वाले गेडियों के वरिश्ट मेता और सांसर ठरदियागा मध्यद्रदेश के ही रहने वाले हैं बिजबी उबाध्यक्ष और हाचा की करम भून जरूर मध्यद्रदेश है लेकिन उनकी जन्भूनी बिहार है बिहार के रौमे नरेंद्र सिह कोमर को भोटपूर, बखसकर, रोहतास वा कैमूर की 22 सीटों का जिम्मा मिला मध्यद्रदेश सरकार में मंत्री के पौर पर लंबी पारी खेलने वाले प्यराश विजबी वर्गिये को भी विजबी केंड़िये संगधन ने पतना शहर, पतना ग्रामी, वबाह की चौड़ा सीटों की जिम्मेदारी दी है मध्यद्रदेश विजबी इसे अपने चौनावी कौशल में महारत को लेकर देख रही है एक तरफ मध्यद्रदेश के बिजब मेखा विहाज चौनाव के समी करम को भुनाने में लगे हुए है पुरी दूसरी तरफ कौंगेस ने अपने ही अन्गाज में बिजबी पर निशाना साधा है कौंगेस ने कहा है कि मध्यद्रदेश विजबी के नेता अब ठीके पड़ चुके है हर्याना महरास में मध्यद्रदेश के बिजबी के नेताओं ने भले ही जीत दिलाई हो लेकिन दिल्ली एलेक्शन की जिम्नेदारी भी मध्यद्रदेश के नेताओं पर ही थी जहां पूरे प्रदेश के 5000 कारेकरता लगातार काम करते रहे इसके बाद भी बीजेबी के महर इन सीठे ही लिए ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि मध्य प्रदेश के नेता किसी दूसरे प्रदेश के चुनाओं का हिस्सा बने हो लेकिन बिहार का चुनाओं इन नेताओं के लिए अग्मी परिक्षा से कम नहीं है अब देखना दिल्केस्प होगा कि अच्छे दिनों के नारे के दम पर केंदरे में सरकार बनाने वाले मोधी और अब तक चुनाओं की गीतने ही वो बने नेता किया बिहार चुनाओं में भी चमतकार दिखा पाएंगे ग्योरो रिपोर्ट नियुज वल्डे इसा डिखा किस तरह से मदप्रदेश के नेता उनेयší टशरी अदर। किस तरह से मदप्रदेश के नेता होने के भावजूद ब्हार में कई लोग वाचनाओं जीते और वहाँ की राजमित के उठु़ी बनें।irens tendoin कि इसी तरह से आज मुखिम पहुचे और उनका अपना अंदास था, उनका अपना तरीका है, खेती को जैसा भी आप सुन रहे थे, लाप का धन्दा बनाना है, और उन्होंने वहां की जनता को आकर शिट करने की कोशिश की और कहा भार्तिय जनता पार्टी की सरकार बना है, कैलाश विजय वर्गी वहां ठटे ही हुए हैं पहले से, इसी विशे पर हम चर्चा करेंगे, हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है, अचने महमानों से हम आपका पर्चे कराते हैं, मोहन यादों हैं, विधायक हैं, वरिष्ट नेता हैं भार्तिय जनता पार्टी के, और दीप्चंध यादों कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता है, पूर उपाध्यक्ष हैं, साथ ही वरिष्ट पत्रकार और हरी भूमी के संपादक संतोश मानों जी हमारे साथ हैं, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं संतोश आप भी बिहार की प्रिष्ट भूमी से आते हैं, मद्दप्रदेश को और दिल्ली को आपने अपनी कर्ण भूमी बनाए हैं कैसे देख रहे हैं आप बिहार के चुनाओ को और मद्ध्य प्रदेश की निता वहां काफी बड़ी संख्य में हैं, चुनाओ प्रचार थम गया है और अंतिम जो पहले चलन के चुनाओ की जो अंतिम कवायद है, जो चुनाओी सभाय या मद्दाता को अपनी और आकरशित करन अगर महा धटवंदन की पराजय होती है तो यह लालू यादर के लिए बहुत बहुत हटका होगा। मुझे लगता है कि पराजय के बाद उनका राब्तिक सफर थनेगा। अगर बीजेपी के लाला पठवंदन हाता है तो इससे अनीत साजी का कहिए पराज़ावित होगा। क्योंकि उन्हें दिसंबर के बाद फिस से अग्देश बनना है या ना बनना है यह तै होगा। मुझे लगता है कि बहुत हत्त किया प्रधार मंत्री के कहर को भी प्रभावित करेगा। अगर बिहार में भाज़पा के जीत होती है तो प्रधार मंत्री नरेंद्रमुदी जी और चंकेंगे डेश की राज़ित में, दुनिया की राज़ित में। क्योंकि उन्हें पूरी सक्ति लगा दी है। मेरे उन्हें से ऐसा बहुत कम होता है कि प्रधार मंत्री एक राज़ के चुना में इतनी सभाले, जीतनी वो ले रहे हैं और इतनी उनकी प्लानिंग है। अब जब आपने ये बात छेड़ी दी है तो वो जिस तरह से लाली आदो ने उनको अपने मैधान में घसित लिया। अब जो जुबानी जंग है, वो जो सबसे चर्चित जुबानी जंग है वो लाली आदो और प्रधान मंत्री नरेन मोदी के बीच में ही है। इसको आप कैसे देखते हैं कि क्या लाली आदो काम्याब हो गए अपने गोल में लाने पर प्रधान मंत्री को, एक दूसरे कोई किसी को शैतान और कोई किसी को ब्रह्म पिशाच और पतानी क्या क्या किस-किस इस तरकी बात चीदे शुरू हो गई हुआ। चुना पत्यार की जब सुरुआत हुई थी, तभी लगबर रियस पुष्ट हो गया था कि चुना लालू यादो बना महन्यम हो भी होगा। चुनाओ के सुरुआत में मेरे साफी महा बटबंदन को भरत थी, लेकिन जैसे ये बिफ का महमला, जालदी का महमला सामने आया, तो मुझे रेकपर कहें ने कहें ने गनित गरबराई है और बीजेपी की पारत बही है। जहां पो जिबान जंग की बात है, तो लालू यादो से जिबान जंग में कोई जीत नहीं सकता। उनके पास देशी जुमले हैं और बिहाद में आम बोल चाल की जो भासा है, उससे निकले हुए जुमले हैं जो नेम मोरी जी के पास नहीं है। फिर भी उन्होंने बहुत काउंपर किया है उनको अब लगभग मुझे लगटा है दुखद है लेकिन एक पधान मंत्री को लालू यादो ने अपने मैदान में तो लेही लाया है कि वो से ने जोल में खीच लिया है। लाया है, बिलकु बिलकुँ को, हम महन यादो जी, आप मद्रपरदेश के बहुत नेता गए हैं वहाँ पर कहे लायाश विजयवर्डी भी गए हैं, मुखमंत्री ने आज सभाएं की हैं, तीन-ई तीन सभाएं ने नहीं है और शरद यार्ज आदो मद्रपरदेश के एक द युगदान आपने अच्छे से बताया और हम भी समझना है इस बात को संगठन के काम को चुनाओं के काम को मद्देश के लोग बहुत अच्छे से करते आये हैं और यहां चुनाओं में अपने अपनी जगे लोग काम करते लेकिन राज्यों के जो परस पर एक दूसरे के यहां के काम करने की हमारी भारतियन्तापर्टि की पद्रती है और इसना आतिस से जब आज आउशकता है तो माने मुख्यमिंटरी अर्विन जी तो लंबे समय से यहां मधिष के साथ बिहार में भी अला गए देरों से लुग कर आदाली है कि बाड़ों करने की आदत है और विहाईर के लोगयों का नेचर और कमवेस मद्देश दोनों किसान अधारित राज्य हैं बड़े भूगोलिक दुष्ट्री से इस नाते से मुझे पूरा भूरोसा है कि हम लोग काम भी कर रहे हैं और महां प्रतिसाद भी अच्छा मिलने वाला मद्देश दोनों के लोग भी रहते हैं इसलिए दूसरे की कल्चर और सारी चीजों को आप लगार साल से राजा भोज के बाद भोजपूरी भासा यहां ही से भोज की जाने के बाद बनी है इसलिए वह हमारा उनका अपना रिस्ता पुराना है दीप चन्यादर जी कॉंग्रे की अपनी होते हैं मद्य प्रदेश की कारशेली अलग होगी ब्यहर की अलग होगी मैं समयता हूं के यह सबसे बड़ी भार्ची जन्ता पार्टी है निवेंद मोधी की पराजा सबसे बड़ी यह है कि प्रधान मंत्री को इतना ज्यादा समय देना पढ़ ला है और वहां पर प्रधान मंत्री का इसकी भाषा में बहुत फर्ग होता है देश के प्रधान मंत्री से अपेक्षा होती है कि वे देश को किस तरब ले जाएंगे उसके तरफ अतनी बात करें बहार को किस तरफ देंगे और इस तरह से आश्वासन दिये गाए है पेकेज देने की बात की प्रधान मंत्री की तरफ से यह तो बड़े सोचने की बात है कि जब तक आपके बजट में प्रधान नहीं होंगे किसी बी के लिए किसी रुपय को रिलीस करनी के लिए आपको थोड़ से इसास कराना चाहता हूं आपको विशय का ध्यान दिलाना चाहता हूं नहीं है, और अदे धरे मिशी अध्याद पर है जोगा है अध्यास के बिल्ट मेंट्री बज़िश के प्रधान मंत्री और गश्री ऑपना हो अध्य कुन पर वारा पूरा राता नहीं टेकर रहा हो और वहां पर यह मानें कि जिसा भी महान भाई ने भी कहा हमारे साथी ने भी कहा है इस साथी तो हमारे साथी तो अच्छा अखवाद जो निकला है मैं फिर वही बात क्या रहा हूं कि यहां से गए मुखमंती जा रहे हैं मंत्री जा रहे हैं और यहां का मद्दप्रदेश्ट कंदर जो भीरोक्रेशी है वहाँ पर बिहार के किते लोग हैं उनको किस तरह से इस्तेमाल करने के लिए वह एक अलग चीज गनित इनकी होगी वह जो चुनावी रंग नीती का एक हिस्ता हो सकता है लेकिन वहां की जंता पर यहां का क्या प्रभाव पलेगा क्योंकि बिहार के अंदर जितना जातीगत असर वहां पड़ता है वो में स्टाना न नरेंज सिंग टॉंबर कर पढ़ने वाला है न शिवराज जी के पढ़ने व प्रात्रिक्ता है। लेकिन इतने प्रिसिक्षित कार करता गए हैं, काउंटल कर में आप लोग गए हैं। अभी बियार में हो रहा हैं, बियार जाएंगे, महाराश में होगे, बर्स गुज्राइब तो यहां तो गुज्राइब आपके पास फिर मैं लोटूँगा, और यह मैं समझोगा कि मुख मंत्री में अपने शाषनकाल की, मद्विदेश में जो शाषनकाल हैं भारती जंता पा जो केंद्रमेन अरंग मोदी जी जो चलकूत कर रहे हैं उन्होंने जो वादे किये थे देश की जंता को गुम्राइख किया थे अब आप से आखे हैं कि आज मर्द प्रदेश के नेताओं का दिन है दिहार में महां धेर सारे नेता है हम अगर उस विशा पर सीमित रहेंगे तो मुझे लगता है कि हम उस विशा पर सचा पर पाएंगे बहतर में आगर पाएंगे मैं आपको अभी रोक रहा हूं उरकम जी आप क्यों क्या लगता है मुख मंत्री ने अपने सरकार के काम काज और बहुत तरह की चीजों की बात चीद किये मत्द प्रदेश में बीते कुछ वर्षों में जिस भी तरह के काम काज हुए हैं जो भी घटना करम रहा है मत्री प्रदेश के मतलग यश अपयश तो सारी तरह की चीज़ें बिहार में भी पहुंचे होंगे और बिहार के लोग तो इस मामले में बहुत अधिक जागरुक हैं इसलिए कि उनके पास काफी वक से बहुत जागरुक हैं तो आप क्या देखते हैं कि अगर जिस तरह मत्री प्रदेश की निता वहां जा रहे हैं शिवराज सिंग आज वहां उनने तीन-तीन सभाएं की हैं तो इसके क्या माईने आप निकालते हैं और जनता में किस-किस तरह की चीज़ों के असर हो सकते हैं माफ कीजिएगा संतोष पायर जी शिवराज सिंग चुहार बहुत अच्छे वगता है बहुत प्रभाई भासन होता है इनका तो मुझे लगता है कि जिस जुदुस के साथ उनने बिहार में आज थेन सभाव को समुरित किया है मुझे परतूर, बेगुसरा और नवादा में और उनने वहां मुलतक खेती और किसाने की बात किया है कि मद्य परदेश में खेती को लाब का धंडा बनाया जा रहा है उसवर परदेश अग्रसर है और लाली आदव ने या नितीज कुमार ने इसकी चिंटा किसानों चिंटा कभी नहीं की बिहार में अगर बीजेपी के स राशनकला, उनकी सैली और मद्य परदेश जो पहले भी महारू राज्य कहा जाता था और अब इसकी तरह जो कि स्रेनी में आ गया है ये चीजे वहां बिहार जंटा को बताई जाए तो मुझे लगता कि कहें ने कहें कुछ ने कुछ फाइदा तो बीजेपी को बिहार में मि अधिचल से आसपास के राज्य प्रभावी तो मैं निश्यत रूप से जब हमारे यश्वश्य मुख्यमंत्री और जिस धंट से उनने अपने इस राज्य को बीमारू राज्य से बाहर ले जाके निकाल के दिखाया है अब बिहार के लोग भी जानते है इस बातों मद्यदे मैं उस बात की तरफ ध्याने परसित कराने चाहूंगा कि यह एक बड़े स्टेट में जो चुना होते है तो उस स्टेट में बहुत सारे नेता लगते है उसमें प्रदान मंत्री भी लग रहे हैं एक बड़ू जरूर बात एक फ़रक आया है कांग्रेस का और बीजेटी की सो लेने लगे में समझता हूं कि खास करके जब अपने सबने देखा होगा कि राजनेतिक शेतर में हमारे अपने नेता का अपना चेहरा एक वजन रखता है और उसके लिए अपने अपलब्दी दिखाने का यह मंच होता है और ऐसे में प्रदान मंत्री को कोई बड़े राज्य में जा करके अपनी बात खेते तो वो इसामरीक भी रहती है और वो सभाई गूरूप से वो ऐसी कोई जो छोटे मोटे बीजा आते है सबसे लोगष्य मुख मंत्री के परपर साम में भी आ रहे हैं मुकाबला आगर हम बात करें, मुकाबला पधान मंतरी Marenda Modi और Nitish Kumar के बीच में हो रहा है, और जो जबनानी जंग है वो लालो और पधान मंतरी के बीच में हो सारा कुछ पधान मंतरी के लिगा हैरे लिगा जमने लगा है, ये बात सही थी कि राजनीतिक धरातल पे दोनों का अपना अपना बड़ा बोड़ बेंग था लेकिन बीज़एपी की ताकत जिजड़न से निकल करके लोकसवा में आई है उसकी घवरा अठे के लालू और बाकी सारे लोग नितिस कुमार और अनि लोग भी मिलकर के अब वो म मह घढ़न दन की बात जरूर कर रहे है लेकिन उन को मालूँ है की महा हमें घट गया खाली कट बंदन रही है जजड़न से भाजपा ना अपने ताकत बढ़ै यह जड़न से बास्पा अपनी मांविजए होने की इस्तिपी मागे उ कर लीँए अभी पसिज़ है और वह वह क चुनाओं आखिर गुम फिर कर उनी चीजों पर आ गया। प्रियंका गांधी की आप कोई बात कर रहे हैं। यादा राजमीती का बड़ा महत है। तो इस पर भी आद दोनों से सम्झूदा आखिके पार है। मैं संतोष महानों जी के पास ही चलता हूँ। संतोष महानों जी मैं एक चीज यह लगातार पूछ रहा हूँ। मत्विदेश के नेता जो वहाँ कहे है। मत्विदेश का सकरात्मक और नकरात्मक दोनों तरह का पक्ष होगा। तो बिहार में किन-किन चीजों की चर्चा होगी दोनों की अगर हम बात करें। और फिर यह यादा फैक्टर कितना महात्पूर है क्या वोट लालू वोट पूरा नेतिश के तरफ वो करा पाएंगे, महागड़बंधन के तरफ करा पाएंगे और किस तरह से इसका वो देखते हैं। देखिए उसमें मद्यप्रदेश और राजस्थान ये दो राज्य हैं। इनकी बहुत बड़ी भूमिका इस बार बिहार के चुनाओं में। अगर आपको याद हो तो नरेन सिंट उनर बिहार के इंचाज थे बतवर महासचिव बिहार उनके पास था। और अभी बतवर महासचिव जो बिहार के इंचाज है भुपेंड रियादव हैं। और अजस्थान के राने वाले हैं। तो मत्यप्रदेश की बड़ी भूमिका है। परभार जा हुआ है। कलास बिजव बरगिये चुनाओं रनीत के मास्तर माने याते हैं। शुदाशिंग चौहान जा रहे हैं। एक नाम आप भूल रहे हैं। बिनुद गोटिया दो महने से कैंप के रही है। बिलकुल, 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 बिलकुल. वो मत्यप्रदेश राजपा के महासचिव हैं। आप दो महीने से मुझप्रफर पुल में पड़े हुए है। तो घुमिका है, अब मुझे लगता कि अगर बीजपी वहाँ जीत इत्ती है, तो उसमें मत्यप्रदेश का बहुत बड़ा योगदान होगा। और अगर आप यादो फेक्टर की बाद करें, तो भ्यावी प्रभावी है ना इस सिक्वार इंकार कर सकता है लेकिन मुझे लगता है कि उस वोट बैंक पे जो एच्छत राजलालु यादव का था वो अब नहीं है अगर ऐसा होता तो लोग सभा में जो भाजपा को इतनी बड़ी विजय मिली वो नहीं मिलता और इस बार देखिया आपकी पप्पु जादव के दित्त में एक मौर्चा है और पप्पु जादव कई दफा निर्दलिये चुना जीतते हैं अधेपूरा से और उनकी अपनी एक ताकत है कासकर वो सिमानचल के राक्रों में पुर्मिया, कतिहार, किसन, गंज, इसको चार-पार जीले है, इसको सिमानचल का जीला बोलते हैं, इसमें उनकी अतनी ताज़त है और उन्हेने दो तीम पार्टियों के साथ मिलके एक मौर्चा बनाया है, तो ये कहीं में कहीं नुक्सान पहुचाएगा महागडवन्दन को, दूसरा एक मौर्चा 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 है, जिसमें NCP, ये साज़त पहवार की पार्टिया है और कई पार्टिया है, और ये 240 सीटों पे चिनाल रही है, 240 में सुर 140 पे, तो ये कहीं में कहीं महागडवन्दन को ये नुक्सान पहुचा रहा है, और आप BJP कितब से देखे कितने मियता लगे हैं लालो जादों के पीछ जादों सीवान खिस सांसद हैं, तो एक बार आपको क्या लग रहा है, यादी संगर्श होने वाला है या या फिर यादों एक नेता यादों लाव यादों लाव यादों है। लावन जादों के घंजिय मंतिर आ हैं, वो भी सांसद है BJP के, एक पूरी फोज BJP ने जादी लाले आदा बहुत महात्मूर है, बहुत वड़ा लड़े का अभिकार खतम हो गया, चारा गोटाले में आरोपी, अत्तों सबाय आत्ता भी है, सारी चीजों के बाद भी लाले आदा लाले इसलिए इसलिए भी फोकस रहा है कि वह बहुत अच्छे वक्ता है और वह बहुत आक आपका बहुत बहुत आप अंतिम चल्ण का चुनाओं होने वाला है, अभी तो कई चुनाओं और भी होंगे बिहार में, लेकिन जो पहले दौर का चुनाओं है, उस पर भी सब की निगाह है, और फिर नतीजों पर भी होगी, वहां कौन सा अभियान सबसे अधिक कारगर विकास महात्पूर्ण था या कुछ और वहां चुनाओं अभियान के लिए जरूरी था, लेकिन इसके साथ ही मद्द प्रिदेश के नेताओं की भी साख महानाओं पर लगी हुई है, मुखमंती शिवराज सिंग ने अपनी सभाएं की है, इसके अलावा कैलाश विजवरग जिनको कई चुनाओं जीतने का सहरा उनके सरबंधा है, चाहे वो हर्याना का रहा हो या किसी अन्य प्रिदेश का, तो इस बार फिर उनको जिम्मेदारी बिहार में दी गई है, तो उनकी भी साख दाओं पर है, इन नेताओं की, अब सबसे बड़ी साख लेकिन पिधान मंत देखना है कि बिहार की जनता किस तरह का फैसला करते है, हमारे इस कारकर में बस इतना ही, न्यूस वर्ल्ड में खबरों का सिलसना जारी रहेगा, कल फिर हम मिनेंगे एक नए बुद्दे के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजास्त ड्राश जल्यकोग के साथ बवेड़ी साथ जल्यकोप से भमोलस में इस का सवाबादी जल्यकोप अज़काकोग का साथ भते हैसला है, कम फिर साथ देखने रहे पालग़ी से जल्यकोबद्दे रहें कि विर साथ